रहे हैं। ये कॉलर रोट इसको बोल सकते हैं, डंपिंग आपकी भी समस्या ये हो सकती है, दोनों समस्याएं इसमें हो सकती हैं। तो इसके लिए मैं आपको अभी आगे वीडियो पर दो कॉम्बिनेशन बताऊंगा जो कि हम नर्सरी को लगाने के बाद यानी कि ट्रांसप्लांट करने के बाद जो 10 से 12 दिनों के अंदर जो हमें दो स्प्रे लेने हैं उसके बारे में अभी मैं आपको अभी बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं हूं राकेश साहू, आप देख रहे हैं Agro Jeevan बातें किसान की। यदि आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और यदि ये जानकारी आपको लगता है कि हमें अन्य किसान भाइयों को भी देनी चाहिए तो आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। ये हमारी बैगन की फसल है, आप देखें इसमें बढ़िया ग्रोथ है। अभी ये लगभग इसकी टीपी के अभी 15 दिन हुए हैं और ये जो है श्रीराम बायोसीड की राधिका वैरायटी है। आप देखते हैं इसमें बहुत बढ़िया फुटावा भी आया हुआ है। हमने BNR की 212 वैरायटी भी लगाई हुई है, आपको मैं अभी बताता हूँ जूम करके। ये जो आप देख रहे हैं हमारी BNR की 212 वैरायटी है और इसकी टीपी हमने लगभग ये श्रीराम बायोसीड राधिका से 10 दिन पहले हमने की हुई थी। तो दोस्तों अभी आपने हमारी टमाटर की फसल को देखा जिसकी जो नर्सरी है हमने निकाल के उसको टीपी की हुई है पिछले 4 दिनों में, ठीक है। तो आप देखते हैं कि जब भी आप नर्सरी से निकाल कर अपनी फसल को टीपी करते हैं यानी कि उसकी रोपाई करते हैं खेत पर, तो आपको दो प्रकार की समस्याएं खासकर आती हैं। पहली समस्या आती है एक तो डंपिंग आपकी, दूसरी समस्या आती है कॉलराइड की, ठीक है, जो मैंने आपको वीडियो पर बताई हुई है। और तीसरी समस्या एक और आती है जो कि घोंघा की समस्या आती है, आलू कीड़ा जिसे आप अपनी भाषा में बोल सकते हैं। तो दोस्तों इन समस्याओं का सबसे बड़ा समाधान यही है कि सबसे पहले दोस्तों आपको नर्सरी पर ही आपको एक स्प्रे लेना चाहिए ताकि आपको जो है जब आप पौधा आप निकाल के बाहर इसकी रोपाई करें तो आपका जो पौधा है कम से कम 3 से 4 दिनों तक सर्वाइव कर सके, उसमें किसी भी प्रकार के फंगस संबंधी रोग ना आए। लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि जैसे ही हम पौधा निकालते हैं तो उसमें रोग आते हैं मौसम के कारण, ठीक है। बारिश जब ज़्यादा आती है तो आप देखते हैं कि रोग इस प्रकार के आते ही आते हैं। तो दोस्तों आज वीडियो हम जानेंगे कि हम जब नर्सरी से निकाल कर रोपाई करते हैं तो उसके 11वें दिन यानी कि 2 स्प्रे हम कौन कौन से लेने चाहिए ताकि हमारी जो फसल है इन दो रोगों से बचे। तो सबसे पहला जो स्प्रे लेंगे दोस्तों उसमें हम लेंगे रेडोमिल गोल्ड जो कि सिंजेंटा कंपनी का आता है, जिसमें मेटालेक्सी और मैनकोजेब होता है। आप किसी भी कंपनी का यदि यही टेक्निकल आपको मिलते हैं तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके साथ में हम इमिडाक्लोप्रिड की मात्रा लेंगे और साथ में हम लेंगे सिलिकॉन पाउडर। सिलिकॉन के पाउडर की जो मात्रा है वो 50 ग्राम पर पंप के हिसाब से लेंगे यदि आपका पंप 20 लीटर का है तो, ठीक है। वहीं इमिडाक्लोप्रिड की जो मात्रा है वो 20 लीटर वाले पंप के लिए आप 8 ml इस्तेमाल करेंगे और रेडोमिल गोल्ड का आप 50 ग्राम पर पंप के हिसाब से इस्तेमाल करेंगे यदि आपका पंप 20 लीटर का है तो, ठीक है। 15 लीटर वाले पंप के लिए आपकी मात्रा आपको कम करनी पड़ेगी। तो आप इसके साथ में आप चिपको मिला सकते हैं। यदि मौसम खुला है तो आप चिपको ना मिलाएं। यदि आपका मौसम आप देखते हैं कि बारिश होने वाली है, बारिश होने की संभावना है, तो आप उसमें ml पर पंप के हिसाब से आप चिपको का इस्तेमाल करें। किसी भी अच्छी कंपनी का आप ले सकते हैं, सिलिकॉन बेस होना चाहिए, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों पहला स्प्रे आपका। इससे फ़ायदा ये होगा कि जो रेडोमिल आप लेंगे उसमें कॉन्टैक्ट और सिस्टमेटिक दोनों प्रकार के फंगिसाइड होते हैं, तो जो जड़ संबंधी रोग हैं और जो गलन संबंधी रोग हैं दोनों से आपको छुटकारा मिल जाएगा। दूसरा ये कि जो इमिडाक्लोप्रिड की हम मात्रा ले रहे हैं इसमें इंसेक्ट जो कि वाइट फ्लाई, थ्रिप्स, माहो वगैरह जो आते हैं इससे भी आपको बचत हो जाएगी और जो लीफ माइनर शुरुआती स्टेज में आता है उससे भी आपको इसमें फ़ायदा होगा। और सिलिकॉन लेंगे तो सिलिकॉन से क्या होगा कि आपके पौधे पर आपको जो है पोषक तत्व मिलेंगे। सिलिकॉन एक बहुत बढ़िया पोषक तत्व है और इससे पत्तियां रब भी होती हैं, ठीक है। तो ये आपके इसके बेनिफिट हो गए। इसके बाद देखते हैं दोस्तों कि हम 11वें दिन कौन सा स्प्रे लेंगे, ठीक है। ये जो स्प्रे है आपको लेना कब, रोपाई के 4 दिनों के बाद। अगर मौसम ठीक रहता है तो आप इसको 6 दिन भी कर सकते हैं रोपाई के, और यदि आप देखते हैं कि मौसम यदि आपका गड़बड़ है तो आप इसकी जो डोज़ है वो 4 दिन के बाद एक स्प्रे ले लें, ठीक है। इसके बाद हम 11वें दिन क्या लेंगे, 11वें दिन आप स्प्रे लेंगे फिर क्या का, साफ पाउडर का, ठीक है। साफ पाउडर का इस्तेमाल करेंगे जिसमें कार्बन डाइजेम प्लस मैनकोजेब होता है, इसका इस्तेमाल करेंगे। इसकी जो मात्रा है वो 30 ग्राम पर पंप के हिसाब से लेंगे 20 लीटर वाले पंप के लिए, ठीक है। वहीं इसके साथ हम एक्ट्रा या थायमाथॉक्सम किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं जो कि 25% WG farm होता है। इसकी जो मात्रा है वो 8 से लेकर 10 ग्राम तक आप कर सकते हैं। इसके साथ हम सिलिकॉन पाउडर लेंगे 40 से 50 ग्राम पर पंप के हिसाब से, और इसके साथ हम फिर लेंगे 19-19, ठीक है। 19-19 की मात्रा जो है आप लेंगे 30 ग्राम पर पंप के हिसाब से। अभी आपको इसकी जो मात्रा है वो नहीं बढ़ाना है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो इससे क्या होगा कि फिर वही गलन संबंधी रोग जो है आपके वो कार्बन डाइऑक्साइड और मैनकोजेब के सिस्टमेटिक और कॉन्टैक्ट फंगिसाइड होने के कारण ये जो समस्याएं हैं कॉलरॉट या गलन संबंधी, ये आपको इसमें बेनिफिट मिलेगा। और थायमाथॉक्सम आपका थ्रिप्स, एफिड, जैफिड और साथ में माहो के लिए भी ये कवर करेगा। और लीफ माइनर की यदि आपकी समस्या नजर आती है तो लीफ माइनर भी थायमाथॉक्सम से चला जाता है। तो ये आपको 11वें दिन स्प्रे लेना है इसका। आपका मौसम यदि ठीक है तो आप 2 दिन बढ़ा भी सकते हैं इसको, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। यदि मौसम गड़बड़ है, आपको लग रहा है कि आवश्यक है स्प्रे करना, तो ही आप जल्दी स्प्रे करें, अन्यथा आप थोड़ा इसको 1-2 दिन डिले भी कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों ये जो स्प्रे मैंने आपको 2 बताए हैं, इसको करने के पहले आपको एक सावधानी भी बरतनी पड़ेगी। सावधानी दोस्तों ये है कि क्योंकि पौधा छोटा होता है, इसकी जो डोज़ है वो आप कम ही रखें, लेकिन ज़्यादा आप बिल्कुल ना रखें, ठीक है। दूसरा ये कि आपको जो स्प्रे है वो शाम के समय लेना है या फिर ऐसे समय पर लेना है जबकि क्लाउडी मौसम हो, ठीक है, आपका धूप ना हो ऐसी स्थिति में आप लें। यदि धूप तेज़ होगी तो ये जो स्प्रे हैं वो नुकसान भी पहुंचा सकते हैं, इसलिए आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा। अब इसके बाद जो अगला स्प्रे होगा इसके लिए आप हमें कमेंट करें यदि आपको चाहिए हो तो कॉम्बिनेशन। तो जो स्प्रे है मैंने आपको 2 स्प्रे बताए हुए हैं जो कि शुरुआती स्टेज के होते हैं। इसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको ड्रिंचिंग भी लेनी चाहिए। ड्रिंचिंग का समय भी यही समय है। इस वीडियो में हम ड्रिंचिंग के बारे में आपको नहीं बताएंगे। आपको यदि ड्रिंचिंग के बारे में जानकारी चाहिए हो तो आप प्लीज़ कमेंट करें, और यदि और कोई भी अन्य सवाल हो तो आप हमें कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, या फिर आप फर्टिलाइज़र का जो शेड्यूल है वो जानना चाहते हैं टमाटर का तो भी आप कमेंट करें, मैं इसके लिए आपको वीडियो बना दूंगा। आपको एक काम करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा वीडियो को लाइक, और चैनल यदि आप पहली बार आए तो चैनल को आपको सब्सक्राइब भी करना पड़ेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय किसान, जय जवान।